तो रेमिंड के टॉप मैनेजमेंट ने एक काफी बड़ी और एक बहुत इंवेस्टर मीट प्लान की थी अपने थाने ओफिस में और हमाई सोसेज ने बताया हमें कि 50-60 प्लस टॉप फंड मैनेजर्स ने अटेंड की थी वो और उसके बाद हमने स्टॉक मार्केट में भी मैसिजिंग मैनेजमेंट से आई है इन्वेस्टर कम्यूनिटी को जिसकी वेसे यह रिरेटिंग मूव हमने देखा और आगे क्या प्लान्स लाइंड अप है मैनेजमेंट के यह बात करने के लिए आज रेमिंड के मैनेजमेंट हमारे साथ जुड़ रहे हैं अमित हमारे टॉप तीन चार बाते आप हमारे विवोज के साथ शेयर कर सकते हैं, जो आपने मेसेजिंग दी इस स्ट्रीट को उससे शुरुआत करते हैं. जी बिलकुल, पेले बात तो हम ये बताएंगे कि हमारी ये जो इंवेस्टर मीज थी साथरड़े को ये हमारे थाने की प्रमाइस में थी, जो कि सब को पता है कि ये 120 एकर की हमारी जो लैंड है, ये पूरी डेवलपर वल है, और हम वहां पर हमारा तीन मेजर एजन्टा था, उसमें हमने बताया कि हमारा जो सारा बिजनस है, लाइस्टाइल का ले लाइस्टाइल से शुरू करते हैं, जो कि फाबरिक, सूटिंग, शर्टिंग और अपरिल के बारे में हैं, वो बिजनस में अभी हमने देखा है, बहुत अच्छी बिक्री आ रही है, इसका बहुत अगर शादी होती है, तो इंडिया में ऐसा कोई भी घर नहीं होगा, जिसमें की रेमट का कपड़ा लगा जाए, तो उसी तरीके उसके कारण हमने ये देखा, कि हमारे जो बिक्री है, चाए सूटिंग हो, चाए शर्टिंग हो, चाए अपरल हो, सब की बिक्री में काफी ब कोविड लेवल के बराबर आजाएगा, आराम से कोई भी दिक्कत नहीं हो, दूसरा हमारा बहुत बढ़ा फोकस यह है, कि जो रियालिटी का बिजनस हमने डाई साल पहले शुरू किया था, वो हमारा बिजनस काफी अच्छे प्रगती पर है, और उसमें क्या देखने को मिल है, वो 1 BHK, 2 BHK का है, जो की affordable housing में आता है, जिसके करण एक common man जो है, वो उसको properly खरीब सकता है, और सब को पता है कि हमारी जो ठाने की land है, वो most attractive location है, प्लास में हमारे तो बहुत बढ़ियां, जो इंडिया के top ranking school है, वो हमारे premise में ही है, तो जिसके करण की एक family की जो life है, वो बहुत अच्छी बहतर हो सकती है, इसके करण हमने sales का traction बहुत अच्छा भी है, और हम यह देख रहे हैं कि यह जो project है, इसमें करीब करीब 3,000 करोन का revenue आएगा, और करीब करीब 800-800 करोन का हमको net cash flow, free cash flow positive कोईगा, और तीसरी बात हमने यह कहीं कि हमारे businesses जो बहुत अच cost rate किया, अगर आप पिछले साल देखें, तो हमने साड़े 400 करोन का debt reduction किया, जो कि हमने working capital management के द्वारा, plus cost reduction के द्वारा किया, और जो cost reduction थी को सिर्फ COVID के यह के लिए ही नहीं थी, हमने इस पे 300 करोन का almost sustainable cost reduction किया है, जो कि हम इस साल के result में भी देख रहे हैं, तो यह तीन ब sentiment मिला रहे, investor का जो sentiment मिला है, वो काफी positive है कि सब को यह पालू है, कि जो रेमंड है, इस पे बहुत strength है, 96 years से कोई company अगर चलती है, और अगर उसमे strength नहीं हो, 96 years going through the most toughest of the times, with world war, independence, different regimes, and the pandemic, we have survived, so that shows the testimony of the companies. यह तो बात आपने सही कई, यह आपने सही कई बात आमित, इतने लंबे अर्से तक durability company की एकदम साफ तोर पर सामने आई है, कि हर तरह की उतार चड़ाव cycles, business cycles, economic cycles को पार करके company आज इतनी खड़ी है, मजबूत, लेकिन हम यह भी जानते हैं, कि हमने जानकारी लिए है, कि अ अब company एक transformation phase को adopt कर रही है, जिसमें अभी तक promoter का बहुत बड़ा रोल था company को आगे steer करने का और strong उनाने का, जो कि अपनी जगा बहुत अच्छी तरह display हुआ है, लेकिन अब promoters और top management, professionals का रोल जादा बढ़ाने के plan कर रहे हैं, different segments में, और company को एक different segments में बहुत professionally run rather than promoter run company को transform कर रहे हैं, इसके बारे में थोड़ी जानकारी देजिए हमारे viewers के लिए, जी बिलकुल, देखें क्या होता है कि जब business शुरू होता है, मैं पहले real estate से शुरू करूँगा, कि हमारे जो CMD Mr. Sinaniya है, वो real estate business जब उन्होंने शुरू किया, तो अभी तक वो practically every hour so to speak, he watches that, की progress ह रही है, अभी एक certain platform पे आ गया है, जब इस platform पे आ जाता है, तो आपको expand करना है, तो जो bandwidth चाहिए, उसके लिए you need a thorough, big, strong management team, तो हमने ये किया, कि हमने management team बहुत strong develop किया है, आज हमारे real estate की जो team है, उसमें 200 लोग काम करते हैं, जो की पुरी team को manage करते हैं, sales marketing है, execution है, project management है, finance है, everything we have a very strong team, and दूसरा, हमारा ये जो project है, ये पहला project है, इसलिए हम इसको showcase तरना चाहते हैं, कि what Raymond commits, Raymond delivers, because हमारा जो सबसे बड़ा एक थास है, Raymond का trust, quality, ये इसको हम compromise होने नहीं देंगे, इसलिए क्या होता है, जब business शुरू होता है, तो promoter का involvement जादा रहता है, एक certain level पे आने के बाद हम उसको broad base करते हैं, दूसरा क्या था कि हमने real estate building में अगर आप देखें, तो हमने manufacturing approach लगाया, जैसे हम manufacturing में एक तम focus रहते हैं, कि day to day हमारा कितना production हुआ, कैसा sales हुआ, उसी तरीके से हम इस business में भी गए, कि हम साथ दिन में एक slap task करते हैं, तो हमारा fundamental क्या हो जाएगा, दूसरा हमारा engineering vertical होगा, तीसरा हमारा real estate vertical, चौता FMCG और पांचमा education, जब इस तरीके का broad conglomerate हो जाता है, उसके लिए you need a very strong professional management with a professional board, तो उसी बात को लेते हुए, हम लोगों ने ये expansion की बात करी है, कि हम इन सब कंपनियों को एक professional management देंगे, professional board लाएंगे, जो कि हर business को drive करेगी, और इसका एक और advantage होता है, कि जहां पर उनको growth capital की जरूरत है, हम उस business में ला सकते हैं, क्योंकि हर investor को पूरा conglomerate में invest करने की आदत नहीं है, तो he can come, अगर real estate play है, तो real estate में आएगा, engineering में play है, तो engineering में इस तरीके से हम business को देख रहे हैं, और group का philosophy बहु पूरा है, यह आपने बहुत अच्छी बात बुली, अमित, आपके shareholders और हमारे viewers इसको सुनके बहुत खुश होंगे, कि management का एक renewed focus और एक renewed vigor के साथ, return on capital employed, improve करने का जो focus है, जो आपने message दिया है, वो भी बहुत शानदार है, और of course debt reduction, तो 3-5 साल में, आपके different segments, कि size and scale पे पह fruitify हो जाते हैं, तो किस scale तक इसका potential है, सारे businesses का पहुचने का, 3-5 साल में? देखे हमारा जो बहुत बड़ा एक growth plan है, वो real estate sector में होगा, क्योंकि real estate में अभी एक project किया, हमारी जो land है, अभी हमने 1 और 2 BHK affordable में किया था, अभी हमने 3 और 4 BHK soft launch किया है, हम commercial premise की भी बात कर रहे होंगा, तो वो एक बड़ा हमारा expansion theme है, दूसरा हमारा expansion theme अगर आप देख पार्क revenue, KS, कामसुत्रा, इसके उपर भी हम ये expect करते हैं कि this will take us a very large, ये हम clearly देखते हैं कि next 5 साल में हम इसका revenue double करके देख सकते हैं, तीसरा हमारा जो engineering का business है, जो कि 50% almost export करता है, अगर आप देखें तो चाइना अस्वन की जो philosophy आ रही है तीजे तीजे, वो हमको बहुत support कर रही है, और उस पे भी हम बड़ी revenue growth की तरफ देखते हैं, और हमारा जो main lifestyle का business है, अगर आप digital की तरफ बात करें, जो कि आज पर digital consumerism बहुत बहुत है, तो हमने pre-covid हमारा online apparel का sales जो की 4-5% होता था, अभी हम 22-23% पे पहुँच गया है, तो हमने उसमें भी बहुत aggressive drive किया है, तो हम यह देखते हैं, फी नए features के through, जैसे हमारा made to measure है, made to measure, अगर हम online इसको demonstrate करते हैं, हम omnichannel presence अपने सारे stores में develop करते हैं, जो कि अभी 300 store में हो गई, out of 1400 stores, उससे हमारा काफी अच्छा expansion मिलेगा, और जब आप देखें, जब हमने clear बताया है कि अगले 3 साल में पो debt-free होना है, और हमारा 300 करोड का cost reduction हो गया है, तो return on capital employed तो वाजिब बात है, वो तो बढ़ने वाला ही है, तो इस तरही के से हम काफी अच्छी growth और expansion, both revenue, profitability and because of these two shareholder value will be created, I think there is no doubt about it. आमित, बहुत बहुत धनिवाद, ETNOW स्वदेश हम से बात करने के लिए, even on ETNOW, and हम हमारा network आपको विश्च कर रहा है कि आप सारे अपने plans को और अपने targets को not only fulfill करें, लेकिन समय से पहले fulfill कर लेंगे, I am sure, thank you very much for your time today.